हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की इंग्लिश की बुक से Lesson-12 Means of Transport की बुक एक्सरसाइज कर रहे हैं और अब हम आए हैं पेज नंबर 117, 117 पर। हम आज शुरू करने वाले हैं grammar work. Most nouns can be made, जो अधिकतर नाउन्स हैं वो बनते हैं प्लूरल। जब हम उनको प्लूरल बनाते हैं बाय एडिंग एस या ए एस, या तो हम उसमें एस जोड़ देते हैं या ए एस जोड़ देते हैं, जैसे बस और बसेस। अब ये बस का जब हमें प्लूरल बनाना था यानी कि बहुवचन बनाना था, अब ये देखिए बस है तो इसमें हमने ई एस को जोड़ दिया तो ये प्लूरल यानी कि बहुवचन बन गया। These nouns are known as countable nouns. ये काउंटेबल नाउन्स होते हैं यानी कि जिनको हम गिन सकते हैं। However, there are some nouns that can cannot be made plural by adding s or es, like milk. These are called uncountable nouns. और कुछ नाउन ऐसे भी होते हैं जिनको हम s या es जोड़कर प्लूरल नहीं बना सकते, जैसे कि मिल्क। अब मिल्क में हम s या es नहीं जोड़ेंगे तो these are called, ये क्या कहलाते हैं? अनकाउंटेबल नाउन्स। क्या होते हैं? अनकाउंटेबल नाउन्स, जिनको हम गिन नहीं सकते, यानी कि जिनको हम एस या ई एस लगाकर प्लूरल में चेंज कर सकते हैं उनको हम गिन सकते हैं, तो उनको हम क्या कहेंगे? काउंटेबल नाउन्स। और जिनको हम एस या ई एस जोड़कर प्लूरल में चेंज नहीं कर सकते, उनको नहीं गिन सकते, उनको हम क्या कहेंगे? अनकाउंटेबल नाउन्स। अब इसको गिन सकते हैं या नहीं गिन सकते हैं, आप कैसा पता लगाएं? तो अब देखिए बस, अगर यहाँ पर चार बस खड़ी हैं तो हम आराम से गिन सकते हैं कि 1 2 3 4, ये चार बसेज हैं। लेकिन मिल्क है, दूध है, तो आप दूध लेने जाते हो तो ऐसे नहीं बोलते कि एक दूध दे दो, दो दूध दे दो, आप बोलते हो 1 लीटर या 2 लीटर दूध। तो अब यहाँ पर देखिए now separate, separate मतलब होता है अलग करना, the countable और uncountable nouns from the box and write them in the table below. यहाँ पर एक बॉक्स दे रखा है, इसमें कुछ नाउन्स हैं जो कि काउंटेबल हैं और अनकाउंटेबल हैं, उनको मिक्स किया गया है। और नीचे जो टेबल दे रखी है इसमें हमें काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स अलग-अलग करके लिखने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मिल्क, मिल्क को हम गिन सकते हैं, नहीं गिन सकते, उसको हम तोल सकते हैं, तो इसको हम गिन नहीं सकते तो यहाँ पर लिखेंगे मिल्क। फैन गिन सकते हैं, पिन गिन सकते हैं, ट्री गिन सकते हैं, वाटर नहीं गिन सकते, ऑयल नहीं गिन सकते, गर्ल लड़की, लड़की को गिन सकते हैं, गिन सकते हैं, एक लड़की, दो लड़की, तीन लड़की, इस तरह से। बोतल, बोटल्स को भी हम गिन सकते हैं। बुक, बुक्स को भी हम गिन सकते हैं। सॉइल, मिट्टी, मिट्टी को हम नहीं गिन सकते तो अनकाउंटेबल हो गया ये, यहाँ पर लिखा जाएगा। आइस, आइस को हम नहीं गिन सकते। शुगर, शुगर को हम नहीं गिन सकते, यहाँ पर लिखेंगे। अब आप सोचोगे कि शुगर के तो, चीनी के तो दाने होते हैं, उनको हम गिन सकते हैं, लेकिन कितना गिनेंगे कि हमें हजार दाने दे दो चीनी के, ऐसे बोलेंगे हम दुकान पर जाकर? नहीं, हम ऐसे बोलते हैं कि वन के जी, वन किलोग्राम चीनी दे दो, दो किलोग्राम चीनी दे दो, इस तरह से उसकी क्वांटिटी बताते हैं, उनको हम दानों में गिनकर नहीं लेते, तो इसलिए हम इसको अनकाउंटेबल नाउन के नीचे लिखेंगे। अब है यूज ऑफ ए और an and the, a and the का यूज करना है। My friend ate an apple yesterday, the apple was very sweet. अब यहाँ पर सिर्फ पहले हमें ये सेंटेंसेस रीड करने हैं ध्यान से, और फिर इसको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगी कि हमें क्या कहाँ पर यूज करना है। A hen laid an egg, the egg was very small. My friend has a toy car, the toy car is very huge, beautiful. I have a bat, the bat is very light in weight. My friend saw an elephant, the elephant had a long trunk. I saw a lion in a zoo, the lion was sleeping. My friend has an umbrella, the umbrella is yellow. I ate an ice cream, the ice cream was very tasty. पहले हम इन सिक्स सेंटेंसेस को देखते हैं, सेवन और एट इन्हीं के सिमिलर है, यानी कि इन्हीं जैसे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि the, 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 यहाँ पर देखिए सेकंड सेंटेंस में यहाँ पर द का यूज हुआ है और फर्स्ट सेंटेंस में ए और एन का यूज हो रखा है। तो यहाँ से हम क्या समझे कि जो काउंटेबल नाउन्स हैं उनके साथ हम ए और एन का यूज करते हैं। काउंटेबल अभी बताया था जिनको हम गिन सकते हैं, और कैसे पता लगाएंगे किसके साथ ए आएगा किसके साथ एन आएगा। अब ये देखिए हमारे पास, पास ए ई आई ओ यू पांच वोवल्स होती हैं और पांच वोवल्स की साउंड देने वाले, आवाज वाले इनकी आवाज वाले शब्दों के साथ, इनकी आवाज वाले शब्दों के साथ जो इन आवाजों से शुरू होते हैं उनके साथ हम एन का यूज करेंगे। उनके साथ हम क्या यूज करेंगे? एन करेंगे। और जो बाकी अल्फाबेट्स बच गए हैं कॉन्सोनेंट, उनके साथ हम ए यूज करेंगे। तो अब हम देखते हैं an apple, a, a apple. Apple के देखिए कहां से ए, एप्पल, ए, ए के साथ हम लगाएंगे एन। और क्योंकि एप्पल को दोबारा यूज किया जा रहा है तो इस तरह से उस नाउन के साथ हम क्या लगाएंगे? द से शुरू करेंगे। इसी तरह देखिए एग, ए, ई की साउंड यहां पर क्या आई है? एग, ए ग, एग। और इस साउंड के साथ हम क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे। और एग को हम दूसरी बार यूज करते हुए उसके साथ क्या आएगा? द आएगा। नेक्स्ट है my friend has a toy car. ये देखिए टॉय, ट, टॉय, टॉय, किसकी साउंड आई? ट। ट क्या है? कंसोनेंट है। और कंसोनेंट के साथ क्या आएगा? ए। और जब हम इस टॉय कार को दोबारा यूज करेंगे तो इसके साथ क्या लगाना है? द लगाना है। I have a bat, but, B A T, ब एट, ब एट, बैट। अब ये कहां से शुरू हुआ? ब से। ब किसकी साउंड दे रहा है? कंसोनेंट की, व्यंजन की साउंड दी है। तो इसके साथ क्या आएगा? ए आएगा। और जब हम बैट को दोबारा सेकंड सेंटेंस में यूज करेंगे तो उसके साथ हमें क्या लगाना है? द लगाना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। My friend saw an elephant, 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 elephant. देखिए किसकी साउंड आई? एलिफेंट, ए। तो यहां पर हम क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे। और एलिफेंट को दोबारा यूज करते हुए the. I saw a lion, lion किस साउंड से शुरू हुआ? लॉयन, ल से। तो ल एक व्यंजन है, कंसोनेंट है, इसके साथ हम क्या लगाएंगे? ए लगाएंगे। और सेकंड सेंटेंस में हम किससे शुरू करेंगे? द के साथ यूज करेंगे। इसी तरह से my friend has an umbrella. देखिए यू है, अब मैंने यहां पर आपको बताया A E I O U, U की साउंड देने वाले, लेकिन यहां पर देखिए यू नहीं है, यहां पर हमें बात करनी है आवाज, उनकी साउंड देखनी है, आवाज देखनी है। यहां पर यू की साउंड क्या है? अ, अम्ब्रेला। देखिए इस तरह से अम्ब्रेला लिखा जाता है। तो इसकी साउंड कहां से शुरू हुई है? अ, अ से हुई है, ये एक स्वर है, वॉवल है, वॉवल के साथ क्या आएगा? एन आएगा। और दूसरी बार जब इसको यूज करेंगे तो क्या आएगा? द अम्ब्रेला आएगा। I ate an ice cream. अब देखिए आइस, आइस किसकी साउंड आई है? आ, एक स्वर है, वॉवल है, तो आई, आइस के साथ हम क्या लगाएंगे? एन। और आइसक्रीम को जब हम दूसरे सेंटेंस में सेकंड टाइम यूज करेंगे तो क्या लगाना है? द। तो यही सारी बातें हाँ यहाँ पर एक्सप्लेन की गई हैं। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब ये हैं दो पैराग्राफ दे रखे हैं, इन्हीं की सहायता से आपको ये कंप्लीट करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और फटाफट से इनको कंप्लीट करते हैं। आई सा अ क्रो। अब देखिए अ क्यों लगाया है हमें, ए क्यों लगाया? क्रो, क, यहाँ पर सी की साउंड क्या है? क, और क एक कंसोनेंट है, व्यंजन है, तो हमें ए लगाना है। अब क्रो, यहाँ पर फुल स्टॉप आ गया, यानी कि ये सेंटेंस खत्म हो गया है। अब दूसरा सेंटेंस स्टार्ट हुआ है, उसके लिए नई लाइन नहीं, हम फुल स्टॉप के साथ ये हमारा सेकंड सेंटेंस स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर क्या लगाएंगे? The. The crow was sitting on dash apple tree. क्या आएगा? ए, ए, ए से पहले एन, एन एप्पल ट्री। और ये देखिए ट्री, ट्री क्योंकि एप्पल ट्री आ चुका है और फुल स्टॉप है तो ट्री की बात हो रही है, तो ट्री से पहले हम लगाएंगे the. The tree was very big dash fox, fox, a fox, फ, फ किस, एफ की साउंड क्या है? फ, फ कंसोनेंट, तो क्या आएगा? ए। यहाँ पर फुल स्टॉप है और दूसरा सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है, तो इसलिए हमें ए को कैपिटल लिखना है, बड़ा लिखना है। वो standing under the tree dash fox, fox फिर से आया है सेकंड टाइम, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। अब है was very hungry dash ox, ox, O, O, O की साउंड ओ, तो यहाँ पर क्या आएगा? एन, ए एन, क्योंकि फुल स्टॉप के बाद हमारा दूसरा सेंटेंस स्टार्ट होता है तो ए को हम यहाँ पर कैपिटल लिखेंगे। Was watching both of them. Fox, fox देखिए फिर से आया है तो यहाँ पर हम लिखेंगे the fox requested crow, crow भी पहले आ चुका है, the crow to drop some apples for him but the crow flew away.
नेक्स्ट है complete the story with a and the. Once there was a king, king क कंसोनेंट है, and a queen, and a queen. अब ये देखिए फुल स्टॉप है और सेकंड सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है। क्वीन दोबारा आया है तो the queen gave birth to a baby girl. Baby ब, ब से कंसोनेंट है तो ए आएगा और बेबी गर्ल आ चुका है, दोबारा से आ रहा है तो उसके साथ हम द लगाएंगे, वॉज वेरी ब्यूटीफुल। और किंग भी पहले आ चुका है तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, the king had an elephant. Elephant a, a vowel की साउंड है, एस बेबी, बेबी पहले आ चुकी है तो the. She often enjoyed riding, elephant पहले आया था ना तो इसलिए हम इस एलिफेंट के साथ क्या लगाएंगे, the. She loved birds very much. Owl, ah vowel की साउंड है, एन आउल। पैरट, प, प कंसोनेंट है, a parrot. And E eagle, E vowel की साउंड है, an eagle. Were among her favourites. Her love for birds and animals made for her famous in the kingdom. तो आज हमने बहुत अच्छे से ये प्रैक्टिस की है। आप इन सभी सेंटेंसेस को अपनी कॉपी में लिखिए और ये दोनों स्टोरी अपनी कॉपी में कंप्लीट करके लिखिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.